पेंट करने के लिए सबसे पहले आपको इस तरह से सैंड पेपर लेकर और जहां जंग लग गया है यहां जहां से पेंट निकल गया है वहां पर अच्छे से घस लेना है घसने से यह होगा कि सर्फिस एक लेवल पर आ जाएगा और इससे होगा यह की पेंट की डियूरिबिली और इस तरह से होने के बाद आप पेंट को इस तरह से से करना होगा कुछ देर से करने के बाद आपके पेंट जो अंदर होता है वह अच्छे से घूल जाएगा और जब यह अच्छे से घूल जाए तो आप इस पेंट अपलाई कर सकते है इस तरह से पेंट अपलाई कर और पंदर मिनिट के बाद इसके दोबारा से कोटिंग लगा दीजेगा डबल कोटिंग रहेगा तो यह लंबा चलेगा और इस तरह से पेंट करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दे धन्यवाद यह है रिजॉल्ट